Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका BSF Tradesmen का एग्ज़ाम होने वाला है 28 अगस्त को, तो इस वाले वीडियो में BSF Tradesmen की परीक्षा के लिए जनरल हिंदी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, उत्साह शब्द है भाववाचक संज्ञा, सकर्मक क्रिया, गुणवाचक विशेषण, संबंधवाचक सर्वनाम। सभी क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। उत्साह शब्द कैसा शब्द है? देखिए, उत्साह जो है ना, ये भाववाचक संज्ञा है। जब आप हंसते हैं तो अपना भाव व्यक्त करते हैं, इसलिए यहां पर हो जाएगा भाववाचक संज्ञा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखेगा, घर का बहुवचन रूप क्या होगा? घर का बहुवचन रूप क्या होगा? घर का बहुवचन रूप होता है घरों। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 53, हवा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अनिल, मारुत, समीर, अनल। हवा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सोच समझकर आंसर दीजिएगा आप लोग। देखिए, अनल जो है ना, ये हवा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चन बोल रहा है कि जयशंकर प्रसाद बहुत बड़े नाटककार थे, उन्होंने खाली स्थान नाटक की रचना की। अजातशत्रु, शशिगुप्त, झांसी की रानी, राजमुकुट। वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा, और शेयर भी कर दीजिए। जयशंकर प्रसाद बहुत बड़े नाटककार थे, उन्होंने अजातशत्रु नाटक की रचना की, तो अजातशत्रु आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखेगा, उपकूल में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, द्विगु समास, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास। उपकूल यानी कि कूल के समीप, तो यहां पर कौन सा समास हो जाएगा? यहां पर हो जाएगा अव्ययीभाव समास। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए, मैं आपको कुछ चीजें उन्हें बता देता हूं कि आप अव्ययीभाव समास कैसे पहचान सकते हैं। देखिए, जहां पर मान लीजिए यथा आ जाए, ध्यानपूर्वक देखना, अनु आ जाए, प्रति आ जाए, बड़ा आ आ जाए, भर आ जाए, उद आ जाए, हर आ जाए। जैसे कि यथाचित, अनुकूल, प्रतिदिन, आडंबर, भरपेट, उदय, हर दिन, इस प्रकार से वाक्य आ जाएं तो वहां पर आपका अव्ययीभाव समास हो जाता है। यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जैसे कि अनुचित, अनुप्रति, प्रतिदिन, तो प्रति, प्रति, आडंबर, बड़ा आ निकल रहा है, आडंबर, भर पेट, पेट भर के, तो भर निकल रहा है, तो यहां पर हो जाएगा अव्ययीभाव समास। इस प्रकार से आप पहचान सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अपना हाथ जगन्नाथ लोक तृतीय का सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए है अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है। बी में क्या है? अपने हाथ में ईश्वर की मूर्ति देखना। सी है ईश्वर से साक्षात करना। डी है ईश्वर के समक्ष हाथ फैलाना। अपना हाथ जगन्नाथ लोक तृतीय का सही अर्थ क्या होगा? अपना काम स्वयं द्वारा ही संपन्न करना उचित होता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाए। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन क्या है कि अधजल गगरी छलकत जाए, लोक तृतीय का सही अर्थ क्या होता है? अत्यधिक ज्ञानी होना। बी है घड़े से जल को गिराना। सी में क्या है? दूसरों के सामने ज्यादा बोलने वाला। डी में क्या है? अल्पज्ञ व्यक्ति ज्ञान की डींग ज्यादा हाँकता है। बताइए क्या आंसर होगा? अधजल गगरी छलकत जाए यानी अल्पज्ञ व्यक्ति ज्ञान की डींग ज्यादा हाँकता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन क्या है कि अपने पैरों कुल्हाड़ी मारना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? कुल्हाड़ी से पैरों को काट देना, पैरों से असंभव कार्य करना। सी में क्या है? कठिन कार्य करना। डी है अपना नुकसान स्वयं ही करना। अपने पैरों कुल्हाड़ी मारना, इसका मुहावरा हो जाएगा अपना नुकसान स्वयं ही करना, यानी कि आपने अपने घर को तोड़ दिया, यानी अपना नुकसान आपने स्वयं ही कर लिया, यानी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी खुद ही मारना। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा 59 क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? यहां पर आपको देखिए शुद्ध शब्द की पहचान करनी है। सम्मुख, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सम्मुख जो है ना ये आपका शुद्ध शब्द हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखेगा 60, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है, सोच समझकर आंसर दीजिएगा आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध वाक्य है?
सी ऑप्शन देखिए करेक्ट हो जाएगा, तुम्हें मुझसे नहीं भगवान से क्षमा मांगनी चाहिए। ओके, अब यहां से देखिएगा निर्देश प्रश्न संख्या इकसठ से पैंसठ, नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों की वर्तनी के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं। इनमें से एक विकल्प में शुद्ध की वर्तनी शुद्ध है, उस शुद्ध वर्तनी का चयन करना है आप लोगों को। चारों ओर उज्जवल चांदनी फैली है, तो भैया उज्जवल, जब आप उज्जवल लिखेंगे तो उज्जवल की शुद्ध वर्तनी क्या होगी ये बताइए आप हमें। उज्जवल की सही वर्तनी क्या होगी? जब आप उज्जवल लिखते हैं ना तो ऐसे ही लिखेंगे ना उज्जवल, ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। देखिए कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि अक्सर आपके पेपर में पूछे जाते हैं, उन शब्दों को देख लेना है आप लोगों को। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हमें नियमों का उल्लंघन नहीं करना चाहिए, तो उल्लंघन की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? उल्लंघन, देखिए जब आप उल्लंघन लिखेंगे ना तो ऐसे लिखेंगे ना उल्लंघन, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चंस क्या है कि हम जनतांत्रिक पद्धति में विश्वास करते हैं, तो जनतांत्रिक कैसे लिखा जाएगा? जनतांत्रिक, जनतांत्रिक की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? ऑप्शन नंबर वी जनतांत्रिक, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इस पुस्तक के अंत में दो परिशिष्ट दिए गए हैं, तो परिशिष्ट कैसे लिखा जाता है? परिशिष्ट थोड़ा देखिए गौर करने वाली बात है इसमें, देखिए गौर कीजिए, इसमें देखिए परिशिष्ट ये वाला देखिएगा और ये वाला देखिएगा, दो एक ही तरह के हैं, अलग नहीं है, दोनों एक ही तरह के हैं, ए और सी। तो आप इसको क्या कहेंगे? ए भी कर सकते हैं और सी भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आपके दर्शन कर मैं स्वयं को कृत्य कृत्य अनुभव करता हूं, तो कृत्य कृत्य कैसे लिखा जाएगा, यानी कि इसका शुद्ध वर्तनी क्या होगा कृत्य कृत्य का? कृत्य कृत्य, इसका शुद्ध वर्तनी हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा, तू डाल टाल मैं पात पात का अर्थ क्या होता है? जैसे को तैसा, बी है चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, सी है ऊंची कल्पना करना, डी है जमीन पर ना रहना। तू डाल डाल मैं पात पात, यानी कि चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन देखेगा भाई, निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो यहां पर आपको उपसर्ग की पहचान करनी, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? लिखाई, हानिकारक, उपकार, अपनापन। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? देखिए उपकार में जो है ना उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। उपसर्ग और प्रत्यय कैसे पहचान सकते हैं आप लोग, वो भी जान लीजिए आप लोग। स्टार्टिंग का जो शब्द होगा वो आपका उपसर्ग होगा और लास्ट वाला जो शब्द होगा वो आपका प्रत्यय होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, धर्म कर्म किस प्रकार का शब्द है? विकारी, युग्म, विशेषण, अव्यय। धर्म कर्म किस प्रकार का शब्द है? धर्म और कर्म ये किस प्रकार का शब्द है? तो धर्म और कर्म जो है ना ये युग्म शब्द हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है? चूज कीजिए आंसर आप लोग, किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है? न्यून, न्यून का जो संधि विच्छेद है वो सही नहीं है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा सत्तर, सेवेंटी, अधोलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ विकल्प चुनिए। अनुलंब, अनुलग्न। अधोलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ विकल्प चुनिए। ऊर्ध्वाकार यानी कि समय के अनुसार, ऊपरी जुड़ा हुआ, अनिश्चित किसी के साथ जुड़ा हुआ, लंबाई के अनुसार, शुभ काल। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि अनिश्चित किसी के साथ जुड़ा हुआ। ज्ञा से ज्ञानी, ज्ञा से ज्ञानी को वर्णमाला में माना जाता है संयुक्त व्यंजन, स्वर संधि, अनुस्वार व्यंजन। ज्ञा से ज्ञानी को वर्णमाला में माना जाता है। तो ज्ञा से ज्ञानी को वर्णमाला में क्या माना जाता है? इसे माना जाता है संयुक्त व्यंजन। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है गाइस कि कनक शब्द का अर्थ समूह चुनिए। वृक्ष, स्वर्ण, धतूरा, बी है स्वर्ण धतूरा गेहूं, सी है स्त्री क्लास आभूषण, डी है इनमें से कोई नहीं। कनक शब्द का अर्थ समूह क्या होता है? स्वर्ण, धतूरा और गेहूं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस शब्द में बहुप्रिय समास है? चौराहा, पंसरी, शताब्दी, पंजाब। अब देखिए इसमें क्या पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस शब्द में बहुप्रिय समास है। जैसे कि चौराहा, इसमें तो हो जाएगा आपका द्विगु समास क्योंकि चार राहों का समूह। पंसरी पांच, इसमें भी निकल रहा है, ये भी द्विगु समास हो जाएगा। शताब्दी सात साओं का समूह, सात राहों का समूह, शताब्दी सात, इसमें भी द्विगु समास। लेकिन पंजाब जो शब्द है ना, ये भी द्विगु समास होना चाहिए। ये क्वेश्चन ही गलत है। आप लोग देख सकते हैं पंजाब, इसमें भी पांच निकल रहा है, तो ये बहुप्रिय समास कैसे होगा? आप खुद सोचिए आप। तो ये क्वेश्चन मेरे हिसाब से गलत होना चाहिए। वैसे बुक में इसमें बहुप्रिय समास बताया जा रहा है पंजाब में, लेकिन इसमें बहुप्रिय समास नहीं, द्विगु समास होगा। विसर्ग संधि का उदाहरण है अतएव, विस्मर, उच्चारण, विसर्ग। तो विसर्ग संधि का उदाहरण क्या होगा? तो जब आप इसको करेंगे अतः, ध्यानपूर्वक देखिएगा आप लोग, अत धन एव, जब आपने इसे तोड़ा, तोड़ने के बाद ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यहां हो जाएगा विसर्ग संधि, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा गाइस, निम्न में से शुद्ध रूप से लिखा वाक्य कौन सा है? शुद्ध रूप से लिखा हुआ वाक्य, किसी आदमी को भेज दो, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ये आपका शुद्ध वाक्य हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखिएगा, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द क्या होगा? वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द क्या होगा? आह्वान, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा, चंदायन, चंदायन के रचयिता हैं मलिक मोहम्मद जायसी, कुतुबुन, मंझन, मुल्ला दाऊद। चंदायन के रचयिता कौन हैं? तो भैया मेरे चंदायन के रचयिता है मुल्ला दाऊद, तो मुल्ला दाऊद आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नौ दिन चले अढ़ाई कोस का अर्थ क्या होता है? बहुत धीमी गति से काम करना, बी है बहुत धीमी गति से चलना, सी है अधिक समय में कम काम करना, डी है हरामखोरी करना। इसका अर्थ हो जाएगा बहुत धीमी गति से काम करना, option number A. So guys अगला क्वेश्चन देखेगा, बुरा काम करने के पश्चात लोग क्या करते हैं? घबराते हैं, शर्माते हैं, चिल्लाते हैं, पछताते हैं।
बुरा काम करने के पश्चात, जैसे कि आपने कोई बुरा काम कर दिया, शर्म आएंगे तो नहीं, चिल्लाएंगे भी नहीं, शांति रहेंगे, पछताएंगे, पछताएंगे भी नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है आपका घबराते हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निर्देश प्रश्न संख्या 80 से 81 तक प्रत्येक प्रश्न में एक वाक्य दिया गया है, पूरे वाक्य के लिए एक शब्द का चयन करना। जैसे कि वह भाई, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो उसको क्या कहते हैं? सहोदर, औरस, अन्योदर, दुर्दर्श। वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अन्योदर। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 81 क्वेश्चन देखिएगा, जिसके बराबर का कोई ना हो उसको क्या कहते हैं? विलक्षण, अनुपम, असाधारण, लोकागीत, सॉरी लोकातीत। जिसके बराबर का कोई ना हो, तो भैया मेरे जिसके बराबर का कोई ना हो उसको हम कहते हैं अनुपम। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। निर्देश प्रश्न संख्या 82 से 83 तक देखिएगा, दिए गए शब्दों के विलोम शब्द का चयन करना है आप लोगों को। प्राचीन का विलोम शब्द क्या होगा? चूज कीजिए आंसर आप लोग। समाचीन, वर्तमान, अर्वाचीन, नवयुग। प्राचीन का विलोम शब्द क्या होगा? देखिए प्राचीन का विलोम शब्द होता है अर्वाचीन, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा? इस क्वेश्चन थोड़ा डाउट हमें लग रहा है। कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा? अब इसमें देखिए आप, ये देखिए और ये देखिए, तो आप ए भी बता सकते हैं और सी भी, सॉरी डी भी बता सकते हैं। दो ऑप्शन एक जैसे दिए गए हैं, आप खुद देख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा 84, निम्न में से सही शब्द कौन सा है? यहां पर आपको शुद्ध शब्द की पहचान करनी है। श्रृंगार, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। श्रृंगार ऐसे लिखा जाएगा ना। अगला क्वेश्चन, निधन विकार किस शब्द का संधि विच्छेद है? निधन विकार किस शब्द का संधि विच्छेद होगा भाई? तो निधन विकार किस शब्द का संधि विच्छेद होगा? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी, निधन विकार करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मन धन भाव किस शब्द का संधि विच्छेद है? मन धन भाव, तो मन धन भाव यानी कि मनोभाव, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सज्जन, सज्जन का संधि विच्छेद क्या होगा? परीक्षा की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सज्जन का संधि विच्छेद होता है सत धन जन, ऑप्शन नंबर वी सही हो जाए।
निर्देश दिए गए हैं प्रश्न संख्या 88 से 89 तक दिए गए शब्दों के सही अर्थ का चयन कीजिए। कटक, कटक का अर्थ क्या होता है? काटना, कीट, सेना, सरपट। कटक का अर्थ क्या होता है? कटक का अर्थ होता है सेना। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ओके, खग्रास का अर्थ क्या होता है? खग्रास, खग्रास का अर्थ क्या होता है भाई? खग्रास का अर्थ होता है संपूर्ण सूर्य या चंद्र ग्रहण। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके, 90 क्वेश्चन देखेगा, किए गए उपकार का फल ना मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? कृतज्ञ, कृतज्ञ, अपकृत, उपकृत। किए गए उपकार का फल ना मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसको हम कहते हैं कृतज्ञ। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखा 91। 91 क्या है? निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य की चुनिए। शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है आप लोगों को। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो इनमें शुद्ध वाक्य क्या होगा? तुलसी की कविता में माधुरता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, न नौ मन तेल होगा न राधा नाचेगी का भाव क्या है? काम ना करने का बहाना बनाना, खूब काम करना, काम से दिल उबान उबना, काम में आलस्य करना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, काम ना करने का बहाना बनाना। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा क्या है, कवि केशव दास की कौन सी कृति अपने वर्ण विषय की अपेक्षा छंदों की विविधता में भटक गई लगती है? रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, Ratan Bavani. Option number A correct हो जाएगा, रामचंद्रिका। अब देखिए ये वाला जो शब्द है काफी कठिन है, कोशिश करते हैं पढ़ने को। विवाह विवाहानु भाव भावत विचारी सहयोग दर्श निष्पत्ति सूत्र किसका है? भरत मुनि, कुंतक, वामन, क्षेमेंद्र। ये सूत्र जो है ना, ये भरत मुनि का सूत्र है, तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा 95, निम्नलिखित में से दंतस्थ वर्ण कौन सा है? तो भैया मेरे दंतस्थ वर्ण कौन सा होगा? टा, चा, ता या उ? सी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ता जो है ये दंतस्थ वर्ण हो जाएगा।
भला मैं क्या कर सकता हूं, वाक्य में भला शब्द है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय। भला मैं क्या कर सकता हूं, तो भैया भला मैं क्या कर सकता हूं ये हो जाएगा अव्यय, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निशीथ का उपयुक्त अर्थ क्या होता? अर्धरात्रि का समय, संध्या का समय, प्रातःकाल का समय, इनमें से कोई नहीं। निशीथ का उपयुक्त अर्थ क्या होता है? यानी कि अर्धरात्रि का समय, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, झूला नट उपन्यास की रचनाकार हैं मैत्री पुष्पा, मृदुला गर्ग, उषा प्रियंवदा, शिवानी। झूला नट उपन्यास के रचनाकार कौन है? Maitri Pushpa, option number एक करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर कबीर पर व्यास सम्मान पाने वाले रचनाकार कौन है? Kedarnath Singh, C option correct हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा, प्रेम मार्गी कवि नहीं है? सूरदास, मलिक मोहम्मद जायसी, मुल्ला दाऊद, मंझन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सूरदास।